हेलो दूस्तो नमस्कार नौर्मल स्क्रीन के उपर दोस्तो आप सभी लगंको बता है बाजार कितना बड़ा समंदर है और देली बेसे की उपर देखा जाए तो बहुत सारे खबर यहां पर आती रहती है तो अगर हम लोग यहां पर बात करें तीन दीन तो बाजार यहां पर पूरी तरीके से बंद है जैसे मैं हमेशा कहता हूँ front end में बट इसके पीछे जो back end रहता है वो तो चलने वाला है और इसका impact हम लोगों को Monday ना सही Tuesday की दिन यहां पर देखने को मिलने वाला है जब बाजार open होगा तब तो दोस्तों यहां पर हम लोग कह सकते हैं सरकार के जो बड़े-बड़े मिनिस्टर रहते हैं वहाँ पर अपने-अपने कुछ projects के related वो बाते बताते हैं तो वैसी अभी हम लोग को एक और यहां पर news फिलाल सामने आते वही देखने को मिल रही है और मैं वापस कह सकता कोई sources के द्वारा news नहीं है officially जो minister है union minister है उन्हें यह बात यहां पर बोली है so देख लेते exactly news किसे related है तो सबसे पहले अगर हम लोग यहां पर बात करें तो दोस्तों आप देख सकते a new India is in making with infrastructure which will be no less than that in the US and Europe in five years so अगर हम लोग यहां पर बात करें दोस्तों तो यह union minister निति वाले next 5 सल के अगर हम लोग बात करें मैं आपको दिखाना चाहूंगा उनीका statement है आप देख सकते in a five years time I can give guarantee that India's infrastructure will change and अगर हम लोग बात करें US and European की जो countries है US and European countries वो मतलब उसके comparison में इंडिया पीछे नहीं रहेगा यह मैं नहीं बोल रहा हूं यहापे नितिन गड़करी ज जरूर यहापे देखने को मिल रही है and उसी रफ्तार में हम लोग को यहापे आने वाले next 5 साल में भी यहापे खुद को देखने वाले है and उन्होंने कुछ और भी बाते यहापे add-on किये जैसे कि उन्होंने का है कि यह चीज़े ऐसे बोलने के लिए नहीं है क्योंकि अगर अगर हम लोग बात करें पिछले 5 साल की अगर हम लोग बात करें हम लोग यहापे future की 5 साल की तो already बाते कर चुके है बट पिछले 5 साल की अगर हम लोग बात करें already इसका foundation जबरदस मजबूत हो चुका है somewhere around 17 lakh करोड इतना जबरदस हम लोग को infrastructure का foundation strong होते वे देखने को मिल है so foundation strong रहेगा तो हम लोग कह सकते हैं आगे की journey और भी मजबूत यहापे रह सकती है so definitely दोस्तो हम लोग यहापे कह सकते हैं जब एक union minister ही इस तरीकी के statement देंगे इसका अर्थ हम लोग कह सकते हैं कि आने वाले जो next 5 साल रहेंगे वहाँ पे हम लोग को infrastructure इस sector से जुड़ीव कोई बात है कोई GST से related कोई चूट कुछ ना कुछ यहापे उन लोगों को ज़रूर यहापे चूट मिल सकती है क्योंकि सरकार के और से हम लोग को यह डिरेक्ली ने इंडिरेक्ली खबर देखने को फिलाल मिल रही है तो इसका अर्थ क्या है डिरेक्ली जाके infrastructure वाले shares को अच्छा नहीं कर रहा है बट स्टिल उसमें अगर देखा जोए दो से तीन स्टॉक आपको मिलेंगे जो कि अच्छा पर्फरमेंस दे रहे है और अगर आप लोगों को दाव खेलना ही है तो डेफिनेटली अगर सरकार के और से infrastructure को help हो जाती है तो वो स्टॉक में जैसे मैं अगर की बात आती है सामने तो कभी-कभी आप प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए भी स्टॉक्स बता देते हैं तो रुस्तों मैं बताना चाहूँगा इंफ्रास्ट्रक्चर ये बहुत बड़ा टर्म है बहुत बड़ा मतलब अगर मैं guide water supply ये सारी चिज़े एक बहुत बड़ा टर्म है इस इसी से रिलेट जब कभी इमिन इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो इसमें सारी चिज़ें यहां पर इंक्लूड हो जाती है so infrastructure की अगर बात करें तो जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे stock अगर आप देखोगे तो struggle mode पे ही चल रहे है बिल्कुल भी मतलब खुद का capital ही recover करने के लिए निवे शकों को तकलीफ हो रही है so infrastructure की बात करें तो सबसे पहले मेरे सामने एक अगर कोई stock आता है तो वो है L&T and L&T की अगर मैं बात करूँ दोस्तो तो इसके साथ बहुत सारे positive news अभी हम लोगों को जुड़ते वे देखने को मिल रहे है जैसे कि अगर मैं बात करूँ defense के negative list सामने आ रही है क्योंकि L&T defense में भी काम करता है आप में निर्वर भारत से रिलेटर अगर काम करना है तो L&T का भी नाम यहाँ पर सामने आता रहता है बहुत सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट सिंध को यहाँ पर मिलते रहते है and infrastructure sector की जबी भी बात आती है तो definitely इस stock में हम लोगों को अच्छी कासी तेजी भी देखने को मिल जाती है तो जरू मैं कहना चाहूँगा कि L&T एक ऐसा stock है जो कि आप लोगों को मतलब बोलते हैं ना डरने की ज़रू इतनी निवेश करने के बाद हाँ सिर्फ एक ही problem है इसका कि slow चलना पड़ेगा unrealistic expectation यहाँ पर इस stock के साथ निवेश करने वालों को बिल्कुल लगानी नहीं चाहिए कि आज यह 1300 है कल जाके 1500-1700 जाएगा बिल्कुल भी नहीं दो हजार भी जाएगा बड़ उसके लिए time बहुत लगेगा इतना भी मैं आपको बता सकता है बहुत ही slow चलता है बड़ एक बिल्कुल भी सिक्योर क्योंकि सबी लोग का पता है एक डूबेगा तो नहीं इतनी बड़ी कंपनी है राइट हम लोग ऐसा पकड़ के आप चल सकते हैं सो कंपनी का चार्ट पेटर्न हम लोग हमेशा की तरह देखते ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं आपका ब अतलब मुझे बुरा लगता है जब लोग L&T में निवेश करते हैं बोलते हैं कि सर हम लोग लोग लोस में बेच दे बिलकुल भी नहीं आपने जो स्टॉक सिलेट के है वो बहुत ही जबर्दा स्टॉक है 36% की डिलेवरीज 26th मार्च को देखने को मिल रही है बाकी पैराम आत में दिखा है कि नहीं एक बार दिखा देता हूं यह देखिए यहाप देख सकते हो एक्जामपल्स में बिल्लिंग्स भी है मतलब कंस्ट्रक्शन वाले प्रॉपर्टीज वाले भी यह चीज़े आ जाती है एक और इंफॉर्मिशन दिखाना चाहँगा बहुत सार लोग पूछते भी है जेनिम सवाल है कोई भूड़ी बात नहीं है कि सर आप लेंटी की बात करते तो इंफ्रस्ट्रक्शर को क्यों कवर करते हो आप यहाप देख सकते हो लेंटी के सर्विसे मतलब क्या क्या चीज़े वह प्रोवाइड करती है पावर जंद्रेशन में है यह दे पर देख सकते हैं इंफ्रस्ट्रक्शर में भी यह कंपनी काम करती है जिनका भी डाउट आए हो पाशा करता आपको डाउट यहापर क्लियर हुआ होगा अभी हम लोग बात कर रहे हैं नेक्स्ट यहापर इंफ्रस्ट्रक्शर मतलब प्रॉपर्टी से रिलेटेड बात हो पर देफिनेटली दोस्तों मैं इससे पहले भी आपको बोल चुका हो कि प्रॉपर्टी में मुझे अगर कोई स्टॉक अच्छा लगता है पर्सनल बात करो तो गोदरेच प्रॉपर्टी मुझे फंडामेंटली स्टॉंग जरूर नजर सामने आता है मतलब एक डेफ्री हम लोग को ऐसा कॉंबिनिशन देखने को मिलता है जापी जिसका चार्ट पैटन भी अप्ट्रेंड में है रेपिटेड ग्रूप से रेलेटेड है एंड कर्जमुग्द भी है ऐसे किसी भी स्टॉक में अगर आपको दाव के लाएंड लार्ज कैप भी है ऐसा वैसा स्टॉ मेरी बातों को ऐसे रेकमेंडिशन मत ले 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 ना बट मैं इतना के सबता है यह दोनों स्टॉक बहुत ही गजब के फ्यूचर में इसको जबर्फ दस फाइदा या पर हो सकता है गोदरेच प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करू तो रिसेंटली ये निउस हम लोगों ने देखने को मिलेती 475 करोड का इन्होंने बिजनेस किया है अगर हम लोग नोएडा की बात करें तो उन्हेंने लगबग 275 फ्लैट्स या पर बेचे है तो इससे हम लोग को एक चीज़ पता चलती है कि अभी भी डिमांड या पर अच्छी तरीके से देखने को या पर मिल रह जाते है तो यह इस कंपनी का बहुत बड़ा एडवांटेज भी है तो गोद्रेच प्रॉपर्टी के बात करें फॉर्मलेटी के हिसाब से 26 मार्च को 28% के डिलेवरीज देखने को मिल रही है रिसेंट्ली हाई की बात करें 1 मार्च को 1500 तक यह स्टॉक यह पर जा चुका था सो दोस्तो इतना ही कहना चाहूंगा जो नितिन गड़कर जी ने यहाँ पर बाते बोली है कि आने वाले नेक्स्ट पाथ साल यहाँ पर इंफ्रास्टॉक्चर के यहाँ पर रहने वाले हैं एंड यूएस एंड यूरोपियन कंट्रीज की अगर हम लोग बात करें उनका जो लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही स्ट्रगलिंग सेक्टर है सो जरूर कोई भी कदम उठाने से पहले सोच समझ कर यहाँ पर कदम उठा लेना तो आपको वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर लाइक और शेर कर देना तो टेट से टैंक्यू परीमास दोस्तों व विल्भी मेटिक आरनेक शुड़े तब तक के लिए बाइ-बाइ